नमस्कार, स्वागत है आपका Start Investment में। आज के इस वीडियो में आप लोगों को एक नहीं, दो नहीं, पूरे दस स्टॉक बता रहे हैं और ये दस स्टॉक ऐसे हैं कि MULTIBAGGER हैं और पैसों की बारिश कर सकते हैं। एक लाख रुपए इन्वेस्ट करके एक करोड़ रुपए आसानी से यहाँ पे बन सकते हैं। प्योर गोल्ड ये स्टॉक्स हैं और PORTFOLIO में आप लोगों के जो है चार चांद लग सकते हैं। लेकिन उसके लिए करना क्या होगा, एनालिसिस करनी होगी, वीडियो को कंप्लीट देखना होगा। और आप लोगों को अगर इन्वेस्ट नहीं भी करना है तो दस शेयर इतने ज़बरदस्त ये कभी भी लार्ज कैप बन सकते हैं, मिड कैप से कभी भी ये लार्ज कैप बन सकते हैं। ऐसे दस शेयर आप लोगों को बताने वाले हैं। तो जब कंपनियां बड़ी होंगी तो जाहिर सी बात है उनका शेयर भी भागेगा। तो आप लोग डिस्क्लेमर को एक बार रीड आउट कर लीजिएगा। साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन में तीन लिंक दिए गए हैं, Upstox, Zerodha and Angel Broking. तीनों के तीनों आप लोगों को पता है डिस्काउंट ब्रोकर हैं। अगर आप लोग यहाँ पे इंट्राडे करते हैं तो फ्लैट और twenty rupees per order charge किए जाते हैं। अगर आप लोग यहाँ पे डिलीवरी बेस्ड ट्रांजैक्शन करते हैं तो कोई भी चार्जेस जो हैं आप लोगों से नहीं लिए जाते हैं। तीनों के जो प्लेटफॉर्म है यूज़र फ्रेंडली हैं, तो तीनों के लिंक पे क्लिक करें, अकाउंट ओपन करें और एंजॉय करें तीनों की सर्विसेज। तो चलिए अब दस शेयर बताऊंगा आप लोगों को। इसमें से कुछ डेट फ्री हैं, कुछ केमिकल सेक्टर से रिलेटेड हैं, अपने अपने सेक्टर के कुछ दिग्गज भी यहाँ पे हैं। तो दस शेयर बताऊंगा, कंप्लीट PORTFOLIO. तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले शुरुआत करेंगे लॉरस लैब्स लिमिटेड। जी हाँ दोस्तों, फार्मास्यूटिकल कंपनी है, फार्मा के प्रोडक्ट जो है प्रोडक्शन करती है, मैन्युफैक्चरिंग करती है, डिस्ट्रीब्यूशन। तीन सौ बहत्तर रुपये पे शेयर प्राइस चल रहा है। अगर आप लोग आज की डेट में यहाँ पे हर कंपनी के दो दो शेयर भी खरीद लेना, हर कंपनी के दो दो शेयर हर महीने लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट करके दस सालों में पंद्रह सालों में करोड़पति यहाँ पे बना जा सकता है। तो तीन सौ बहत्तर रुपये पे चल रहा है लॉरस लैब लिमिटेड आज की डेट में जब क्लोजिंग हुई है बीस जनवरी को। अगर मार्केट कैपिटलाइजेशन देखा जाएगा तो उन्नीस हज़ार चार सौ नब्बे करोड़ रुपए का। और जैसे कि कहा था कभी भी लार्ज कैप बन सकती है, तो देख लीजिए लार्ज कैप कभी भी ये कंपनी जो है बन सकती है। अपने बावन वीक के हाई के ये करीब है। और कहाँ पे आई थी लॉरस लैब देख लीजिए, सिक्सटी रुपीज़ पे आया था शेयर और सिक्सटी रुपीज़ से कितना चार सौ पाँच सौ प्रतिशत से भी ज़्यादा ये शेयर जो है भाग चुका है। वहीं आर ओ सी और आर ओ ई काफ़ी हाई हैं शेयर के। फार्मास्यूटिकल कंपनी है, मिड मिड कैप कंपनियां हैं ये सारी की सारी। डेट देखेंगे तो डेट है कंपनी के ऊपर नौ सौ बत्तीस करोड़ रुपए का और स्टॉक का प्राइस टू अर्निंग रेशियो जो है थर्टी टू का है। प्रमोटर की होल्डिंग थोड़ी सी कम है यहाँ पे, उसमें से प्लेजिंग भी कर रखी है। लेकिन शेयर जो है साठ रुपये के लो से एक साल में ही तीन सौ सतहत्तर रुपये पे पहुंचा है। तो आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं ऑलमोस्ट सिक्स हंड्रेड परसेंटेज के रिटर्न्स दे चुकी है कंपनी लॉरस लैब्स लिमिटेड। अब दूसरा शेयर दूसरा शेयर दिग्गज कंपनी आरती इंडस्ट्रीज लिमिटेड। जैसे कि मैंने बताया था केमिकल सेक्टर की भी कुछ कंपनी मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो आरती इंडस्ट्रीज़ का पिछले पाँच सालों का चार्ट यहाँ पे लगाया है, ये देख लीजिए तीन सौ चार सौ के रेट से बारह सौ रुपये पे पहुंची है, तो पाँच सालों में ऑलमोस्ट तीन सौ प्रतिशत से ज़्यादा की रिटर्न दे चुकी है। अब जो बड़े बड़े एनालिस्ट हैं वो कहते हैं कि पाँच साल में अगर कोई कंपनी आपके पैसे को डबल कर दे तो आपको बहुत अच्छा रिटर्न मिल रहा है, लेकिन यहाँ पे तो तीन गुना कर दिया है आरती इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड ने। बारह सौ चौदह पे ये शेयर चल रहा है और जैसे कि मैंने कहा दो दो शेयर उठाते रहिए। इक्कीस हज़ार पाँच सौ इक्कीस करोड़ रुपए का मार्केट कैप ये दिखा रहा है। लार्ज कैप में कभी भी ऐड हो सकती है ये कंपनी। अगर स्टॉक का प्राइस टू अर्निंग रेशियो देखा जाए तो चौवालीस रुपए का है और अपने बावन वीक से नीचे थोड़ा सा करेक्शन इसमें अभी हुआ है। और साथ ही साथ प्रमोटर की होल्डिंग काफ़ी आई है सैंतालीस परसेंटेज की और कैश इक्विवेलेंट दो सौ पैंसठ करोड़ रुपए के और डेट है दो हज़ार एक सौ चौहत्तर करोड़ रुपए का। कंपनी का आर ओ ई और आर ओ सी भी काफ़ी हाई है और ऐसा नहीं है कि इसी साल कंपनी अच्छा कर रही है। पिछले पाँच सालों का चार्ट पैटर्न प्राइस एक्शन आप लोगों को दिखाता हूं तो काफ़ी अच्छा काम किया है आरती इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड ने। आगे बढ़ते हैं तीसरा शेयर। तीसरा शेयर तो इतना ज़बरदस्त है, डिक्सन टेक्नोलॉजीज लिमिटेड। इसको इंडिया और चाइना का जो स्टैंड ऑफ चल रहा है, ट्रेड वॉर चल रहा है, मैं ट्रेड वॉर का नाम दे रहा हूँ उसे, लेकिन काफ़ी सारे बैन लगे हैं चाइनीज़ आइटम्स पे, वहाँ से जो इंपोर्ट हो रहे हैं उन पे आइटम्स पे। तो इस कंपनी को बहुत फ़ायदा हुआ है। डिक्सन टेक्नोलॉजीज़ लिमिटेड को पंद्रह हज़ार एक सौ पचपन पे चल रहा है और स्प्लिट की न्यूज़ भी यहाँ पे आ रही है कि वन इंच टू टेन के रेशियो में, यानी कि एक शेयर को दस शेयर्स में ये कन्वर्ट कर सकते हैं, स्प्लिट कर सकते हैं। और पिछले दो तीन सालों का परफॉर्मेंस देखेंगे कंपनी का तो कहाँ से कंपनी कहाँ पहुँच गई है, ज़बरदस्त कंपनी ने परफॉर्मेंस दी है। डिक्सन टेक्नोलॉजीज़ का मार्केट कैप देखेंगे तो सत्रह हज़ार आठ सौ बयासी करोड़ रुपए का है और ज़बरदस्त ये कंपनी परफॉर्मेंस देती चली जा रही है। आर ओ ई और आर ओ सी काफ़ी हाई हैं। स्टॉक का प्राइस टू अर्निंग रेशियो भी हाई है क्योंकि बुलिश हैं सब इसके बारे में। और debt free company sixty four crore rupees के यहाँ पे कैश इक्विवेलेंट और नवासी करोड़ रुपीस के कैश हैं। Dixon Technologies Limited again a multibagger stock. आइए आगे बढ़ते हैं। आरती इंडस्ट्रीज, दीपक नाइट्राइट, इन दोनों को हमेशा देखा जाता है कि ये केमिकल सेक्टर के क्या हैं, दिग्गज कंपनियां हैं। तो केमिकल सेक्टर की अगेन दिग्गज कंपनी दीपक नाइट्राइट लिमिटेड एक हज़ार दस रुपये पे आज इसकी क्लोजिंग हुई है। थोड़ा सा डाउन देखा गया, लेकिन पिछले पाँच सालों में अगेन देखेंगे, हमें कभी भी किसी भी शेयर का अगर बाय करना है, उसे हमें लेना है, खरीदना है, तो हमेशा एक चीज़ तो हमेशा आप लोग ध्यान में दें कि वो शेयर जो है कितना उसने पिछले पाँच सालों में परफॉर्मेंस दी है। तो पाँच सालों की परफॉर्मेंस ज़बरदस्त, यहाँ देख लीजिए ग्राउंड लेवल से कहाँ ऊपर ये आज की डेट में दीपक नाइट्राइट भाग रहा है। तेरह हज़ार आठ सौ सैंतीस करोड़ रुपए का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। आर ओ सी सैंतीस प्रतिशत का, R O E forty six percentage का, कैश इक्विवेलेंट चौवालीस करोड़ रुपीस के और डेट है छह सौ सत्तानवे करोड़ रुपए का और प्रमोटर की होल्डिंग पैंतालीस प्रतिशत की है। कंपनी बहुत अच्छा काम कर रही है। दीपक नाइट्राइट मैं दो ही चूज मानता हूं, अगर आपको सेफ हैंड खेलना है तो आरती इंडस्ट्रीज लिमिटेड और दीपक नाइट्राइट। तो चलिए आगे बढ़ते हैं।
Sumitomo chemical India limited, Sumitomo chemical India limited, pronunciation में थोड़ी सी गलती हो सकती है यहाँ पे, तो ये देखेंगे अगर आप लोग यहाँ पे तो तीन सौ छब्बीस रुपये की आज की इसकी क्लोजिंग है। आप लोगों को यहाँ पे क्लियरली देख रहा है। एन एस ई के ऊपर मैं ये बता रहा हूँ, पिछले साल में देख लीजिए कहाँ से ये शेयर कहाँ भाग रहा है, ऊपर की ओर बढ़ रहा है। ये करेक्शन यहाँ पे थोड़ा सा देखने के लिए मिला था, लेकिन अच्छा खासा ये छोटा सा शेयर है, केमिकल कंपनी है, सोलह हज़ार करोड़ रुपए का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। थर्ड कंपनी थर्ड कंपनी इस पोर्टफोलियो में बताई जा रही है। अब ऐसा नहीं है कि आपको तीनों खरीदनी है, आपको जो पसंद हो वो खरीद सकते हैं। प्रमोटर की होल्डिंग देखेंगे अगर पचहत्तर परसेंट जो है प्रमोटर ने अपने पास रखे हुए हैं ये शेयर, और डेट फ्री ये कंपनी है। चार सौ छियालीस करोड़ रुपए के यहाँ पे क्या है कंपनी के पास कैश इक्विवेलेंट और सैंतीस करोड़ रुपए के डेट हैं। तो डेट फ्री कंपनी है, काफ़ी अच्छी खासी यहाँ पे मोमेंटम दिखाई दे रही है सुमिटोमो केमिकल इंडिया लिमिटेड में। चलिए आगे बढ़ते हैं। Next company I R C T C, monopoly business है, मोनोपोली बिजनेस है। I P O आया था, बम्पर I P O एकदम पहले ही दिन दो गुना तीन गुना हो गया था। I P O में भी अच्छा खासा लाखों करोड़ों पैसा बनाया लोगों ने और साथ ही साथ अभी भी बना ही रहे हैं। और अभी ये सोच लिए लॉकडाउन के बाद इसकी अर्निंग में थोड़ा सा गिरावट आई थी, लेकिन जैसे जैसे ट्रेन्स चलना शुरू होंगी, I R C T C का आप लोगों को पता है मोनोपोली बिजनेस है और चौदह सौ इक्यावन रुपये के आसपास ये शेयर आज क्लोज होता हुआ दिखाई दिया और हज़ार रुपए के नीचे से ये शेयर कहाँ भागता हुआ दिखाई दे रहा है, आप लोग इसको देख सकते हैं। अगेन ये MULTIBAGGER है, तेईस हज़ार करोड़ रुपए का यहाँ मार्केट कैपिटलाइजेशन है, लार्ज कैप में कभी भी ऐड किया जा सकता है कंपनी को। आर ओ सी देखेंगे तो सिक्सटी टू परसेंटेज का, R O E forty four percentage का, और सबसे हैरानी वाली बात डिविडेंड यील्ड भी अच्छी खासी है एक प्रतिशत के करीब। और cash equivalent cash equivalent company के पास है पंद्रह सौ पैंतीस करोड़ रुपए के, और डेट कुछ भी नहीं है, जीरो डेट कंपनी। और इसीलिए मैं कह रहा हूँ ये वो शेयर हैं जो आगे आने वाले दस सालों में आपके पोर्टफोलियो में चार चांद लगा सकते हैं। तो प्रमोटर की होल्डिंग भी काफ़ी अच्छी खासी है, गवर्नमेंट यहाँ पे प्रमोटर है। आगे बढ़ेंगे हम लोग, नेक्स्ट जो शेयर है Jubilant food works limited. McDonald के पिज्ज़ा आप लोगों ने खाए होंगे, कहाँ बनते हैं वो? यहीं बनते हैं और यहीं से वो मैन्युफैक्चर होके निकलते हैं आउटिंग आउटलेट पे, और आप लोग उनको ईट करते हैं, खाते हैं। अट्ठाईस सौ सत्रह रुपये पे आज इसकी क्लोजिंग हुई है, सोलह रुपये ऊपर। और अगर आप अगेन इस शेयर को देखेंगे तो हज़ार रुपये के नीचे ये कहीं ट्रेड हो रहा था पाँच साल पहले, और अभी ये अपने ऑलमोस्ट हाई पे चल रहा है। तो क्या कई लोगों को ये भी कंप्लेन रहती है कि क्या इस प्राइस पे लेना चाहिए, तो आप लोग क्या कर सकते हैं, जो अच्छे स्टॉक है उनको बाय ऑन डिप्स का मेथड भी अपना सकते हैं कि जैसे हाई बनाया, हाई के बाद थोड़ा सा करेक्शन होता है तो उस करेक्शन पे लिया जा सकता है। मार्केट कैप देखेंगे तो अच्छा खासा यहाँ पे छत्तीस हज़ार करोड़ रुपए का ये कंपनी ऑलमोस्ट लार्ज कैप ही इस कंपनी को आप मान सकते हैं। यहाँ डेट देखेंगे तो सोलह सौ अट्ठाईस करोड़ का डेट है और सात सौ पचपन करोड़ रुपए के यहाँ पे कैश इक्विवेलेंट हैं, और आर ओ सी उनतीस प्रतिशत का और R O E twenty five percentage का। तो कंपनी काफ़ी अच्छा काम कर रही है। प्रमोटर ने भी बयालीस प्रतिशत के शेयर जो हैं यहाँ पे अपने पास बना के रखे हुए हैं।
हो सकता है कि थोड़ा सा लंबा ये वीडियो हो क्योंकि कंपनियां दस कंपनियां दस के बारे में बताना। एस आर एफ लिमिटेड, अब S R F limited diversified business है, इसका पाँच हज़ार आठ सौ उन्यासी रुपये के करीब ये शेयर आज क्लोज हुआ होता हुआ दिखाई दिया। और पाँच सालों में देखेंगे तो शेयर प्राइस लगभग पंद्रह सौ रुपये से छः हज़ार रुपये पे पहुंच चुका है। अगेन चार सौ प्रतिशत का मुनाफा, ऑलमोस्ट चार सौ प्रतिशत का मुनाफा यानी फोर टाइम्स कर दिया है आप लोगों के पैसों को जिसने भी एस आर एफ लिमिटेड में इन्वेस्ट किया होगा। अगेन इसका मार्केट कैप भी अच्छा खासा चौंतीस हज़ार पाँच सौ तीस करोड़ रुपए का है। और यहाँ पे आर ओ सी देखेंगे तो चौदह प्रतिशत का, आर ओ ई बाईस प्रतिशत का है। बावन वीक के हाई के नीचे ये कंपनी ट्रेड कर रही है। अच्छा खासा मौका बनता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। डेट भी है कंपनी के पास तीन हज़ार सात सौ बासठ करोड़ रुपए का। आगे बढ़ते हैं पेज इंडस्ट्रीज। जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था जॉकी के अंडरवियर, जॉकी के अंडर गारमेंट्स आप लोग यूज़ करते होंगे, ये वो कंपनी है जो कि जॉकी के अंडर गारमेंट्स मैन्युफैक्चर करती है। इस कंपनी के अंडर में है वो सारी की सारी चीज़ें। अट्ठाईस हज़ार तीन सौ नब्बे रुपये पे ये शेयर चल रहा है। आज की डेट में एट्टी टू रुपीज़ ये ऊपर भागा है। और पाँच सालों का यहाँ पे शेयर प्राइस एक्शन देखेंगे तो लगभग देख लीजिए कितने नीचे से लगभग दस हज़ार के लेवल से अट्ठाईस हज़ार के लेवल पे पहुँचना कोई मतलब छोटी बात नहीं है, बहुत बड़ी ये बात है। अब कंपनी के पास खास देखेंगे आप लोग प्रमोटर की होल्डिंग अच्छी खासी, डेट मात्र एक सौ तैंतालीस करोड़ रुपए का और चार सौ नौ करोड़ रुपए के कैश इक्विवेलेंट है। कंपैरिजन करो डेट को कैश के साथ और साथ ही साथ मार्केट कैप के साथ तो कुछ भी नहीं है। मार्केट कैप इकतीस हज़ार पाँच सौ तिरसठ करोड़ रुपए का। Again Page Industries multibagger stock है। थोड़ा जल्दी में मैं आप लोगों को बता रहा हूँ क्योंकि मेरे को आप लोगों को दस शेयर बता रहे हैं। आखिरी शेयर है वर्लपूल ऑफ इंडिया लिमिटेड। इस कंपनी के रेफ्रिजरेटर, ओवन, कई तरह के इलेक्ट्रॉनिक आइटम, वॉशिंग मशीन आप लोगों ने खुद बाई किए होंगे। तो ऐसा क्यों नहीं करते हैं? बड़े बड़े इन्वेस्टर हमें क्या सिखाते हैं, जिस कंपनी के प्रोडक्ट या सर्विसेज हम लोग यूज़ कर रहे हैं उसके शेयर क्यों ना बाई किए जाए। तो पच्चीस सौ पैंतीस रुपये पे ये शेयर अभी क्लोज हुआ है और पिछले पाँच सालों का प्राइस एक्शन भी देखेंगे तो अच्छा खासा यहाँ पे बनता हुआ दिखाई दे रहा है। मार्केट कैप इकतीस हज़ार नौ सौ सत्ताईस करोड़ रुपए का है और साथ ही साथ यहाँ पे देखेंगे तो डेट जीरो है, बिल्कुल भी डेट नहीं है। और कैश, मतलब कैश तो इस कंपनी के पास अच्छा खासा है, उन्नीस सौ उनपचास करोड़ रुपए का कैश कंपनी के पास है। प्रमोटर की होल्डिंग भी काफ़ी अच्छी खासी यहाँ पे है। तो ये दस शेयर हैं वर्लपूल ऑफ इंडिया लिमिटेड जो दसवां शेयर है। तो पूरे दस MULTIBAGGER स्टॉक आप लोगों को यहाँ पे बताए हैं। तीन link Upstox, Zerodha and Angel Broking, तीनों के लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं। तीनों के लिंक पे क्लिक करें, अकाउंट ओपन करें और एंजॉय करें तीनों की सर्विसेज। साथ ही साथ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बगल में जो बेल का आइकन है उसे प्रेस कर दीजिएगा। इससे होता क्या है कि हम लोगों को इंकरेजमेंट मिलता है और अच्छे अच्छे वीडियोज़ बनाने के लिए, और आप लोगों तक शेयर मार्केट के लेटेस्ट वीडियोज़ पहुँचते रहे रहते हैं, जिससे कि आप लोगों को एक एज मिलता है अदर लोगों से प्रॉफिट कमाने का। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।